ओम शैंति 25 अक्तूबर 2024 मीठे प्यारे बाबा के आज के मीठे मधूर महभाग्य आज की मुदी में बाबा हमें समझाते कि हम बच्चों को सदा ये खुशी और नशा रहना चाहिए कि हम सच खंड के मालिक बन रहे हैं हमें योग बल से अथा सुखो वाली दुनिया स्थापन करनी है अब इस पुरानी दुख की दुनिया को भूल जाना है किसी भी विकार के वश्खो विकर्म नहीं करने हैं इस पुरानी दुनिया से ममत्व निकाल सच्ची सुख शांती का अनुभव करना है तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुडली ओम शांती बाबा कहते हैं मीठे बच्चे बाब की एक नजर मिलने से सारे विश्व के मनुष्य मात्र निहाल हो जाते हैं इसलिए कहा चाता है नजर से निहाल प्रश्न तुम बच्चों की दिल में खुशी के नगाडे बचने चाहिए क्यों? उत्तर क्योंकि तुम चानते हो बाबा आया है सब को साथ ले जाने अब हम अपने पाप के साथ घर जाएंगे हाहाकार के बाद जैजैकार होने वाली है बाब की एक नजर से सारे विश्व को मुक्ती जीवन मुक्ती का वर्सा मिलने वाला है सारी विश्व निहाल हो जाएगी ओम शैंती रुखानी शिर्व बाबा बैठ अपने रुखानी बच्चों को समझाते हैं यह तो चानते हो कि तीसरा नेत्र भी होता है बाब चानते हैं सारी दुनिया की जो भी आतमाएं हैं सब को मैं वर्सा देने आया हूँ बाब की दिल में तो वर्सा ही याद होगा लौकिक बाब की भी दिल में वर्सा ही याद होगा बच्चों को वर्सा देंगे बच्चा नहीं होता है तो मुझते हैं किसको दें फिर एडॉप्ट कर लेते हैं यहां तो बाब पैठे हैं इनकी तो सारे दुनिया की जो भी आतमाएं हैं सब तरफ नजर चाती है जानते हैं सब को मुझे वर्सा देना है भल बैठे यहां हैं परन्तु नजर सारे विश्व पर और सारे विश्व के मनुष्य मात्र पर है क्योंकि सारे विश्व को ही निहाल करना होता है बाब समझाते हैं यह है पुरुशोत्टम संगम यूग तुम जानते हो बाबा आया हुआ है सब को शान्तिधाम सुख दाम ले जाने सब निहाल हो जाने वाले हैं ड्रामा के प्लान अनुसार कल्प कल्प, निहाल हो जाएंगे, बाब सब बच्चों को याद करते हैं, नजर तो जाती है ना, सब नहीं पढ़ेंगे, ट्रामा प्लान अनुसार सब को वापिस जाना है, क्योंकि नाटक पूरा होता है, थोड़ा आगे चलेंगे, तो खुद भी समझ जाएंगे, अब पिन आश होता है, अब नई दुन्या की स्थापना होनी है, क्योंकि आत्मा तो फिर भी चतन्य है ना, तो बुद्धी में आ जाएगा, बाप आया हुआ है, पैरडाइस स्थापन होगा, और हम शान्तिधाम में चले जाएंगे, सब की गती होगी ना, बाकी तुम्हारी सत गती ह की, अभी बाबा आया हुआ है, हम स्वर्ग में जाएंगे, जैजैकार हो जाएगी, अभी तो बहुत हाहाकार है, कहां अकाल पर रहा है, कहां लड़ाई चल रही है, कहां भूकम खोते हैं, अजारों मरते रहते हैं, मौत तो होना ही है, सत्युग में ये पातें होती नहीं, बाप चानते हैं, अब मैं जाता हूँ, फिर सारे विश्व में जह जय कार हो जाएगी, मैं भारत में ही जाऊँगा, सारे विश्व में भारत जैसे गाउँ है, बाबा के लिए तो गाऊँ ठहरा, बहुत थोड़ी मनुश्य होंगे, सत्युग में सारी विश्व जैसे एक छो कोटा गाउं था अभी तो कितनी वृद्धी हो गई है बाप की बुद्धी में तो सब है ना अब इस शरीर द्वारा बच्चों को समझा रहे हैं तुम्हारा पुरुशार्थ वही चलता है चो कल्प कल्प चलता है बाप भी कल्प व्रिक्ष का बीज रूप है यह है और पोर ज़ाड उपर में है इनकॉर्पोरियल ज़ाड तुम जानते हो यह कैसे बना हुआ है यह समझ और कोई मनुश्य में नहीं है बेसमझ और समझदारों का फर्क देखो कहां समझदार स्वर्ग में राचे करते थे उनको कहा ही चाता है सच खंड हेवन अभी तुम बच्चों को अंदर में बड़ी खुशी होनी चाहिए बाबा आया हुआ है यह पुरानी दुन्या तो जरूर बदलेगी जितना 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 जो पुरुशार्थ करेंगे उतना पद पाएंगे बाब तो पढ़ा रहे हैं यह तुम्हारी स्कूल तो बहुत पृद्धी को पाती रहेगी बहुत हो जाएंगे सबका स्कूल इकठा थोड़े ही होगा इतने रहेंगे कहां तुम बच्चों को याद है अभी हम चाते हैं सुखधा जैसे कोई भी विलायत में जाते हैं तो आठ दस वर्ष जाकर रहते हैं ना फिर आते हैं भारत में भारत तो गरीब है विलायत वालों को यहां सुख नही आएगा वैसे तुम बच्चों को भी यहां सुख नहीं हैं तुम जानते हो हम बहुत उची पढ़ाई पढ़ रहे हैं जिससे हम स्वर्ग के मालिक देवता बनते हैं वहां कितने सुख होंगे उस सुख को सभी याद करते हैं ये गाउं यानि कल्युक तो याद भी नहीं आ सक इनमें तो अठा दुख है इस रावन राच्चे पतिच दुन्या में आज अप्रम अपार दुख हैं कल फिर अप्रम अपार सुख होंगे हम योग बल से अथा सुख वाली दुनिया स्थापन कर रहे हैं ये है राच योग है ना बाग खुद कहते हैं मैं तुमको राजाओ का राजा बनाता हूं, तो ऐसा बनाने वाले टीचर को याद करना चाहिए ना, टीचर पिगर, पेरिस्टर, इंचीनियर आदी थोड़े ही बन सकते हैं, ये फिर है नई बात, आत्माओं को योग लगाना है परमात्मा बाप के साथ, जिससे ही बहुत समय अलग रहे हैं, बाप आपे ही समझाते रहते हैं, मनुष्य तो लाखों वर्ष आयू कह देते हैं, बाप कहते हैं, नहीं, ये तो हर पांच हजार वर्ष बाद, तुम जो पहले-पहले बिचुड़े हो, वही आकर बाप से मिलते हो, तुमको ही पुरुशार्थ करना है, मीजे-मीजे बच् कोई तकलीफ नहीं देते हैं, सिर्फ कहते हैं, अपने को आत्मा समझो, जीब आत्मा है ना, आत्मा अविनाशी है, जीब विनाशी है, आत्मा एक शरीर छोड़, दूसरा लेती है, आत्मा कभी पुरानी नहीं होती है, वंडर है ना, पढ़ाने वाला भी वंडर्फुल, पढ़ाई भी wonderful है, किसको भी याद नहीं, भूल जाती है. आगे चन्म में क्या पढ़ते थे, किसको याद है क्या? इस चन्म में तुम पढ़ते हो, result नई दुनिया में मिलती है. यह सिर्क तुम बच्चों को पता है, यह याद रहना चाहिए. अभी यह पुरुशोत्म संगम युग है, हम नई दुनिया में जाने वाले हैं. यह याद रहे तो भी तुमको पाप की याद रहेगी. याद के लिए बाप अनेक उपाए बताते हैं, बाप भी है, टीचर भी है, सत्गुरू भी है. तीनों रूप में याद करो, कितनी युक्तियां दे रहे हैं याद करने की, परन्तु माया भूला देती है. बाप जो नई दुनिया स्थापन करते हैं, बाप नहीं पताया है, यह पुरुशोत्म संगम युग है, यह याद करो. फिर भी याद क्यों नहीं कर सकते हो, युक्तियां बतलाते हैं याद की, फिर साथ साथ कहते भी हैं, माया बड़ी तुष्टर है, घड़ी घड़ी तुमको गुलाएगी, और देह अभिमानी बना देगी. इसलिए जितना हो सके याद करो, उठते पैटते, चलते फिरते, दे के बदले, अपने को देही समझो, यह है मेहनत. नौलिज तो बहुत सहज है, सब बच्चे कहते हैं याद ठेहरती नहीं, तुम बाप को याद करते हो, माया फिर अपनी तरफ खीच लेती है, इस पर ही यह खेल बना हुआ है. तुम भी समझते हो, हमारा बुद्धियोग जो बाप के साथ और पढ़ाई की सबचिक्ट में होना चाहिए, वे नहीं है, भूल चाते हैं, परन्तु तुमें भूलना नहीं चाहिए, वास्तव में इन चित्रों की भी दरकार नहीं है, परन्तु पढ़ाने समय, कुछ तो आ आगे चाहिए न, कितने चित्र बनते रहते हैं, पांडव गर्मेंट के प्लान देखो कैसे हैं, उस गर्मेंट के भी प्लान हैं, तुम समझते हो, नहीं दुनिया में सिर्फ भारत ही था, बहुत छोटा था, सारा भारत विश्व का मालिक था, एवरिटिंग न्यू होती है, दुनिया तो एक ही है, आक्टर्स भी वही हैं, चक्र फिरता जाता है, तुम गिंती करेंगे इतने सेकंड, इतने घंटे, दिन, वर्ष पूरे हुए, फिर चक्र फिरता रहेगा, आज कल करते करते, पांच हजार वर्ष पूरे हो गए हैं, कितना बड़ा बेहत का जार है, जार के पत्ते तो किद नहीं सकते हैं, यह जार है, इसका पांडेशन देवी देवता धर्म है, फिर यह तीन च्यूब्स यानि धर्म मुख्य निकले हुए हैं, बाकी जार के पत्ते तो कितने धेर हैं, कोई की ताकत नहीं जो गिंती कर सके, इस समय सब धर्मों के जाड वृद्धी को पा चुके हैं। ये पेहत का बड़ा जाड है। ये सब धर्म फिर नहीं रहेंगे। अभी सारा जाड खड़ा है। बाकी फांडेशन है नहीं। बैन्यून ट्री का मिसाल बिलकुल आक्यूरेट है। ये एक ही वंडरफुल जाड ह बाप ने दृष्टांत भी ड्रामा में ये रखा है समझाने के लिए। फांडेशन है नहीं। तो ये समझ की बात है। बाप ने तुमको कितना समझदार पनाया है। अभी देवता धर्म का फांडेशन है नहीं। बाकी कुछ निशानिया है। आते में नमक, प्राई ये निशानियां बाकी रही हैं, तो बच्चों की बुद्धी में ये सारा ज्यान आना चाहिए, बाप की भी बुद्धी में नौलेज है ना, तुमको भी सारा नौलेज दे, आप समान बना रहे हैं, बाप बीच रूप है, और ये उल्टा जाड है, ये बड़ा बेहत का ज्रामा है, अभी तुम्हारी बुद्धी ऊपर चले गई है, तुमने बाप को और रचना को जान दिया है, भल शास्टों में है, रुशी मुनी कैसे जानेंगे, एक भी जानता हो तो परंपरा चले, दरकार ही नहीं, जिबकी सद्धती हो जाती है, बीच में कोई भी वापस नहीं जा सकता, नाटक पूरा हो, तब तक सब एक्टर्स यहां होने हैं, जब तक बाप यहां है, जब वहां पिलकुल खाली हो जाएंगे, तब तो शिर बाबा की बारात जाएगी, पहले से तो नहीं जाकर बैठेंगे, तो बाप सारी नौलिज बैठ देते हैं, यह वर्ल्ड का चक्र, कैसे रिपीच होता है, सत्युग, त्रेता, वापर, खल्युग, फिर संगम होता है, कायन है, परंतु संगम युग कब होता है, यह किसको पता नहीं है, तुम बच्चे समझ गए हो, चार युग हैं, यह है लीप युग, इनको मिजित कहा जाता है, श्री कृष्ण क को भी मिजित दिखाते हैं, तो यह है knowledge, knowledge को मोर तोड़ कर भक्ती में क्या बना दिया है, ज्यान का सारा सूत मूझा हुआ है, उनको समझाने वाला तो एक ही बाप है, प्राचीन राज्युग सिखलाने लिए विलायत में चाते हैं, वह तो यह है न, प्राचीन अर्थात प सिखलाने बाप आई है कितना अटेंशन रहता है तुम भी अटेंशन रखते हो कि स्वर्ग स्थापन हो जाए आत्मा को याद तो आता है ना बाप कहते हैं ये नौलिज जो मैं अभी तुमको देता हूं फिर मैं ही आकर दूँगा ये नई दुनिया के लिए नया क्यान है ये ज्ञान बुद्धी में रहने से खुशी बहुत होती है बाकी थोड़ा टाइम है अब चलना है एक तरफ खुशी होती है दूसरे तरफ फिर फील भी होता है अरे ऐसा मीठा बाबा हम फिर कल बाद देखेंगे बाप ही बच्चों को इतना सुखते ते है ना बाप आते ही है शांती धाम सुख धाम में ले जाने तुम शांती धाम सुख धाम को याद करो तो पाप भी याद आएगा इस दुख धाम को भूल जाओ बेहत का बाप बेहत की बात सुनाते हैं पुरानी दुनिया से तुम्हारा ममत्व निकलता जाएगा तो खुशी भी होगी तुम रिटर्न में फिर सुख धाम में चाते हो सतो प्रधान बनते जाएंगे कल्प कल्प जो बने हैं वही बनेंगे और उनको ही खुशी होगी फिर ये पुराना शरीर छोड़ देंगे फिर नया शरीर लेकर सतो प्रधान दुनिया में आएंगे ये नौलेज खलास हो जाएगी बातें तो बहुत सहच हैं रात को सोते समय ऐसे ऐसे सिम्रन करो तो भी खुशी रहेगी हम ये बन रहे हैं सारे दिन में हमने कोई शैतानी तो नहीं की पांच विकारों से कोई विकार ने हमको सताया तो नहीं लोग तो नहीं आया अपने उपर चाच रखनी हैं अच्छा, मीठे मीठे सिकिलते बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल व चान सिक्वा प्रेम से नमस्ते, नमस्ते, नमस् देची, गुड मॉनिंग बाबा, शुक्रिया बाबा, धाना के लिए मुख्य साथ, पहला पॉइंट, योग बल से अथा सुखों वाली दुनिया स्थापन करनी है, इस दुख की पुरानी दुनिया को भूल जाना है, खुशी रहे कि हम सच खंड के मालिक बन रहे हैं, दूसरा पॉइंट, रोज अपनी चांच करनी है कि सारे दिन में कोई विकार ने सताया तो नहीं, कोई शैतानी काम तो नहीं किया, लोब के वश्तो नहीं हुए, वर्दान, वर्दाता त्वारा सर्व शुष्ट संपत्ती का वर्दान प्राप्त करने वाले संपत्ती वान किसी के पास अगर सिर्फ स्थूल संपती है तो भी सदा संतुष्ट नहीं रह सकते स्थूल संपती के साथ अगर सर्व गुणों की संपती, सर्व शक्तियों की संपती और ज्यान की श्रीष्ट संपती नहीं है तो संतुष्टता सदा नहीं रह सकती आप सब के पास तो ये सब श्रीष्ट संपतियां हैं दुनिया वाले सिर्फ स्थूल संपती वाले को संपती वान समझते हैं लेकिन वर्दाता पाप त्वारा आप बच्चों को सर्वश्रेष्ट संपत्ति वानभव का परदान मिला हुआ है। स्लोगन सच्ची साधना त्वारा हाई हाई को वहाँ वहाँ में परिवर्तन करो। ओ शांती। आज के अव्यक्त इशारे। के देरूपी वस्र किसी भी संसकार से लटका हुआ न हो। जब सभी पुराने संसकारों से न्यारा हो जाएंगे तो फिर अवस्था भी न्यारी हो जाएगी। इसलिए सभी बातों में इजी रहो। जब खुद सभी में इजी रहेंगे तो सभी कारे भी इजी होगे और पुरुशार्थ भी इजी होगा ओशांति